Hello students, myself Saptesh Kumar, Associate Professor, Department of Physics, Government College, Sujangarh. Students, मैंने अपने पिछले लेक्चर में जो आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से रिलेटेड था उसमें कूलम के नियम को हमने डिस्कस किया था और कूलम के नियम को उसकी जो एक तरीके से वेक्टर फॉर्म में और एक अदिश फॉर्म में दोनों के रूप में हमने उसको डिस्कस किया था कि किस तरह कूलम का नियम क्रिया प्रतिक्रिया नियम का पालन करता है। साथ ही निर्वात में और किसी माध्यम में यदि दो आवेश रखे जाएं तो उन दोनों के बीच में लगने वाले बल पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो माध्यम किस तरह लगने वाले बल को प्रभावित करता है, इस चीज़ की भी हमने कल बात की थी। साथ ही विद्युत क्षेत्र की परिकल्पना तथा उसका भौतिक महत्व, मतलब विद्युत क्षेत्र क्या होता है, इसके विषय में भी बात की थी और उसको परिभाषित किया था। आज हम विद्युत क्षेत्र का जो रेखा समाकलन होता है इसके विषय में बात करेंगे। तो चित्र में दिखाए अनुसार यदि किसी विद्युत क्षेत्र में पथ ए बी पर विचार किया जाए तो राशि ए से बी तक का तक क्षेत्र का रेखा समाकलन कहलाती है। आप जैसा चित्र में हम देख रहे हैं, इसमें integration from A to B vector E dot vector D L, यह जो राशि है इसको हम विद्युत क्षेत्र ई का ए से बी तक रेखा समाकलन कहते हैं। अब बात आती है कि यदि ए बी के अनुदिश आवेश क्यू को ले जाया जाए तो उस पर क्षेत्र द्वारा किया गया कार्य कितना होगा। तो W is equal to integration from A to B Q E dot D L, यहाँ पर क्यू ई आवेश क्यू पर लगने वाला बल है और एफ इंटू एक तरीके से F into D L, Q E dot D L का मतलब एफ इंटू डी एल, यह किए गए कार्य को व्यक्त करता है। अब क्योंकि क्यू एक अदिश राशि है इसलिए क्यू को हम बाहर ले सकते हैं, तो Q multiplied integration from A to B vector E dot vector D L. अभी यदि क्यू का मान एकांक हो, यदि हम इसको एक यूनिट के बराबर लें तो W will be equal to A to B E dot D L, अर्थात विद्युत क्षेत्र का रेखा समाकलन एकांक आवेश पर क्षेत्र द्वारा किए गए कार्य के बराबर होता है। तो हमने विद्युत क्षेत्र का जो रेखा समाकलन है उसको इस तरह परिभाषित किया कि विद्युत क्षेत्र का रेखा समाकलन एकांक आवेश पर क्षेत्र द्वारा किए गए कार्य के बराबर होता है। यदि किसी विद्युत क्षेत्र में एक बंद पथ के अनुदिश रेखा समाकलन का मान शून्य है तो ऐसा क्षेत्र संरक्षी बल क्षेत्र कहलाता है। यहाँ पर हम संरक्षी बल क्षेत्र की परिभाषा भी दे रहे हैं, हम संरक्षी बल क्षेत्र को भी परिभाषित कर रहे हैं कि यदि किसी विद्युत क्षेत्र में एक बंद पथ कर बना लिया जाए जो ए से स्टार्ट होकर चाहे रास्ते में किसी भी तरह से चले, अंत में ए पर ही पहुँच जाए, तो यदि किसी विद्युत क्षेत्र में एक बंद पथ के अनुदिश रेखा समाकलन का मान शून्य है, यदि इसका मान शून्य आता है तो ऐसा क्षेत्र संरक्षी बल क्षेत्र कहलाता है। तो वैद्युत क्षेत्र के लिए भी एक बंद पथ के अनुदिश इंटीग्रेशन और एक close close path vector E dot vector D L equal to zero होता है, इसलिए वैद्युत क्षेत्र भी संरक्षी बल क्षेत्र होता है। अब वैद्युत विभव एवं विभवांतर, मतलब वैद्युत विभव क्या होता है और विभवांतर क्या होता है, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो एकांक धनावेश को क्षेत्र के किसी बिंदु ए से दूसरे बिंदु बी तक ले जाने में क्षेत्र के विरुद्ध किया गया कार्य बिंदु बी व बिंदु ए के मध्य विभवांतर कहलाता है। मान लीजिएगा किसी क्षेत्र में दो बिंदु हैं, बिंदु ए व बिंदु बी। अब एकांक धनावेश को क्षेत्र के बिंदु ए से बिंदु बी तक ले जाया जाता है और इस प्रक्रिया में यदि क्षेत्र के विरुद्ध किया गया कार्य बिंदु बी व बिंदु ए के मध्य विभवांतर कहलाता है, अर्थात V B minus V A is equal to minus A to B E dot D L. Minus sign यहाँ पर यह व्यक्त करता है कि यह कार्य क्षेत्र के विरुद्ध किया गया है। यदि अनंत पर वैद्युत विभव को शून्य माना जाए तो बिंदु ए को अनंत पर लिया जाए तो V B minus zero is equal to minus infinity to B E dot D L या V B is equal to minus infinity to B E dot D L. अतः क्षेत्र के किसी बिंदु पर वैद्युत विभव एकांक धनावेश को अनंत से उस बिंदु तक क्षेत्र के विरुद्ध लाने में किए गए कार्य के बराबर होता है। मतलब हम एक तरीके से वैद्युत विभव को वो जो ऊपर की समीकरण है इसकी सहायता से परिभाषित कर सकते हैं। तो क्षेत्र के किसी बिंदु पर वैद्युत विभव एकांक धनावेश को अनंत से उस बिंदु तक क्षेत्र के विरुद्ध लाने में किए गए कार्य के बराबर होता है। इस प्रकार क्षेत्र के किसी बिंदु पर विभव को निम्न प्रकार परिभाषित किया जा सकता है, W is equal to Q V, जहाँ W आवेश Q को अनंत से उस बिंदु तक लाने में क्षेत्र के विरुद्ध किया गया कार्य है, जहाँ विभव का मान V है। उपरोक्त समीकरण को निम्न प्रकार लिखा जा सकता है, W is equal to Q V, जहाँ विभव का मात्रक जूल प्रति कूलाम है, जिसे वोल्ट कहा जाता है।
अब हम बात करते हैं बिंदु आवेश के कारण किसी किसी बिंदु पर विभव का मान। माना कोई धनावेश क्यू निर्देश तंत्र के मूल बिंदु पर स्थित है। चित्र में दिखाए अनुसार इस आवेश से आर दूरी पर स्थित बिंदु P पर विभव का मान निम्न समीकरण द्वारा दिया जा सकता है। यहाँ पर जो विभव का मान है उसके लिए जो समीकरण है वो आपकी V P is equal to minus infinity to R vector E dot vector D R, परंतु vector E is equal to one over four pi epsilon zero Q over R square into unit vector R. इसलिए V P is equal to minus infinity to R one over four pi epsilon zero Q to R square R dot dot vector D R, या V P is equal to minus Q over four pi epsilon zero infinity to R D R over R square, जिससे V P is equal to minus Q over four pi epsilon zero minus one over R infinity to R, जिससे हमें वी पी की value one over four pi epsilon zero Q over R प्राप्त होती है, या V P is equal to K Q over R लिख सकते हैं, जहां K is equal to one over four pi epsilon zero. यदि आवेश क्यू ऋणात्मक है तो उसके कारण आर दूरी पर विभव का मान भी ऋणात्मक होगा। अतः किसी आवेश के कारण किसी बिंदु पर विभव का मान निकालते समय क्यू को उसके चिन्ह के साथ रखा जाता है। अब बात हम करते हैं विद्युत क्षेत्र एवं वैद्युत विभव में क्या संबंध होता है, दोनों एक दूसरे से किस तरह संबंधित होते हैं। तो चित्र में दिखाए अनुसार दो समविभव पृष्ठ ए व बी पर विभव के मान क्रम से मान लीजिए V और V plus D V हैं। अब gradient V is equal to D V over D N unit vector N. उपरोक्त समीकरण को दोनों ओर डी आर के साथ अदिश गुणनफल लेने पर gradient V dot vector D R is equal to D V over N N dot D R, परंतु N dot D R is equal to D R cos theta जैसा कि चित्र से प्रदर्शित है is equal to D N. इस इसलिए gradient V dot D R is equal to D V के समीकरण एक। अब विभवांतर की परिभाषा से D V is equal to minus E dot D R, एक व दो की तुलना करने पर gradient V is equal to minus E या E is equal to minus gradient V या माइनस डेल्टा वी समीकरण तीन। समीकरण तीन को घटकों के रूप में यदि लिखा जाए तो वह निम्न प्रकार लिखी जा सकती है, vector E is equal to minus iota cap del V over del X plus J cap del V over del Y plus K cap del V over del Z, जिससे E X is equal to minus del V over del X comma E vector E Y is equal to minus del V over del Y और E Z equal to minus del V over del Z. यहाँ पर ये जो वेक्टर लगा हुआ है इसको आप हटा सकते हैं, ये एक्चुअली घटक है इनकी कि E X equal to minus del V over del X, ये केवल घटक होंगे, यहाँ पर वेक्टर पर, परिमाण को व्यक्त करेंगे E X E Y E Z, vector चिन्ह यहाँ पर गलत है तो इसे आप हटा के पढ़िएगा। अब यदि v का मान केवल दूरी का फलन हो तथा दिशा पर निर्भर न करे तो E और V में संबंध निम्न प्रकार लिखा जा सकता है। Vector E is equal to minus del V over del R R cap. समीकरण चार। बिंदुवत आवेश के कारण किसी बिंदु पर विभव का मान निम्न समीकरण द्वारा दिया जाता है, V equal to K Q over R. अतः आवेश Q के कारण क्षेत्र का मान vector E equal to minus del V over del R R cap या minus del over del R K Q over R R cap या E equal to K Q over R square R cap. तो इस तरह हम E की वैल्यू डेराइव कर चुके हैं। इससे आगे स्टूडेंट्स हम कल बात करेंगे जिसमें हम समविभव पृष्ठ, वैद्युत स्थिति ऊर्जा तो और के विषय में बात करेंगे, साथ ही आवेश समूह की स्थिति ऊर्जा किस तरह निकाली जा सकती है उसके विषय में भी बात करेंगे। तब तक के लिए आप इसे ध्यान से पढ़िएगा। Thank you, धन्यवाद।